आज का टॉपिक है फंडामेंटल क्वांटिटी या यूनिट फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होता है फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होता है मास टाइम लेंथ एक सिंगल कॉंटिटी जो हमें मीटर में या सेंटीमीटर नापते हैं मास केजी या ग्राम में नापते हैं समय मिनट या सेकेंड इसको फंडामेंटल कॉंटिटीज करते हैं ड्राइब कॉंटिटीज या यूनिट इसका मतलब यह होता है इसका एक्जांपल है फोर्स वेट प्रेशर फोर्स को डिफाइन करेंगे तो होगा मास इन्टू एशलरेशन जो मास एक होता है मास एंटू मास पर सेकेंड पर सुट यह माश इंट प्रेशर भी राइब किया हुआ है प्रेशर ब्रावा था फोर्स पारिन टेरिया तो फोर्स कम लोग नापता है है नूटन में पॉर्सप्ट को डिफाइन कर सते मेटर मेटर इंटु आ सलेशन माश इंटु आ स्टैंट इंटु आसन अब यह इंटर में सिस्टम ऑफ यूनिट देर फोर टैप्स ऑफ यूनिट जिसले यह है डियाग्राम सिस्टम ऑफ यूनिट लेंथ अफ यूनिट मास का यूनिट और टाइम का यूनिट मास नापते है मिटर में मास नापते है किलो ग्राम में और टाइम नापते है सेकंड में इसी तरह दुसरा सी जी एस यहाँ सी जी एस में ही है जिस सेंटिमिटर ये लेंथ है सेंटिमिटर में मास है ग्राम में टाइम है सेकंड में मांस है पॉट में और टाइम है सेकेंड में हैसा है यूनिट है लेंध है मिलिमीटर में मांस है किलोगराम में और टाइम है यूनिट है जो सिंपल ऑना ड्राइब किया हुआ है कुछ टॉपिक इंट्रेस्टेंड देखते हैं इंस्ट्रेक्टिंग टॉपिक और यह है कि हम लोग साथ प्रकार का कॉंटिटी ऐसा यूनिट होता है फर्स्ट पहला तो हम लोग जान चुके मीटर जुसका सेंबल एम है उसको मेजर करते हैं लेंद किलोग्रम यानि केजी सेंबल जो मेगे नापते हैं मस सेंड यानि टाइम फेर्द है जो अलग से दिखते हैं जो इंपॉटेंट भी है वहाँ, है एमपीर है, डिनोट करता है एसे और इसे नापते है एलेक्ट्रिक करेंट फिप्थ है केल्विन सेम्बोल के इट यूज तो मेजर टम्प्रेचर जो ऐसा इनुट है तेम्प्रेचर का वो सेल्सियस नहीं है ना ही फायरेन हाइट है केल्विन है जो के से डिनाट करते हैं कि सिफ्स है मौल इस तो मेज़ तो एमांट आप संस्तांस या पार्टिकल ऑफ मैंटर जो पैरिया जो सिर्फान को अत्य है साथमा कंडेला इस की इत उत इस यूज तो मेजर इन लाइट ओ इंतेंसिटी कर इन तेन्ख नापते हैं कंडिला में ठैंक्यू पर वाचिग